सिर्फ 55 रुपिये पर किलो की इंवेस्मेंट से महीने का आप कमा सकते हैं 5-6 लाग वो भी एक ऐसे बिजनेस से जिसके बारे में कोई नहीं सोचता और इसकी इंवेस्मेंट भी है कम और इसकी प्रॉसेस भी आसान है आज हम दिखाने वाले हैं इस बिजनेस की शुरुआत कैसे करते हैं और इससे आप प्रति दिन 20,000 कैसे कमा सकते हैं तो ये वीडियो पूरा देखें ये है रोटी मेकिंग बिजनेस इस शहरों में जहां की लाइफस्टाइल में इतना रश है वहां आप रोटी सेल करके महीने का लाखों कमा सकते हो बस 80 प्रतिशत कुप्ट रोटी पैक्ट करके आप 100 प्रतिशत प्रॉफिट कमा सकते हो और ओनलाइन 6 रोटी का पैक भी 80 से 130 रुपे में सेल होता है यह है हमारी रोलिंग प्रेस मशीन जिसमें आप 1 किलो के आटे से 15 रोटी बना सकते हो आज हम आपको दिखाने वाले हैं दिन की लागत और आपकी दिन की कमार जिसके लिए आपको चाहिए गयस पांच सौ रुपे की, with लेबर एक हजार रुपे की, packaging 500 रुपे की, ट्रांसपोर दो हजार रुपे की, electricity 500 रुपे की, आटा ग्राइंडिंग एक सौ रुपे की यह रहेगा आपका दिन का खर्चा जो होगा 4,600 रुपे अब आप सोच रहे हैं इसमें आपका दिन का बीस हजार प्रॉफिट कैसे होगा तो इस बिजनिस में आपकी मदद करेगी हमारी ये आल इन वन रोलिंग प्रेस रोटी मेकिंग मशीन जिसे यूज करना काफी आसान है और आज हम इसमें आपको रोटी बना कर दिखाएंगे सबसे पहले मिक्सर में आटा निकालेंगे और उसे टेपलॉन रोलर पर लगाएंगे फिर आप देख सकते हैं कि डाइ रोलर से हमारी रोटी कितनी परफेक्ट गोल आकार में निकली है अब हम रोटी को मशीन में डाल कर निकालेंगे अब हम आपको दिखाएंगे कि इसे कैसे पकाया जाता है एक तरफ तवे पर और दूसरी तरफ गैस पर पकाएंगे आपकी बिजनस प्रड़क्टिविटी बढ़ाने के लिए इस मशीन को जानते हैं इसकी जर्मन टेक्नोलोजी इसको बनाती है मेंटिनिंस फ्री और इसमें चेंज के बदले लगे हैं वी बेल्स तो इसमें ऑइलिंग और ग्रीसिंग की भी जरूरत नहीं है मार्केट में हम ही है जो टेफलॉन रोलर्स पर देते हैं लाइफटाइम वारंटी इसकी बॉडी बनी है पॉली कर्बनेट शीट से जो इस मशीन को वाशिबल और हैजीनिक बनाता है और शीट पर है दस साल की वारंटी इसके receiver belts, cotton belt की तरहा fungus या oil absorb नहीं करते क्योंकि ये बने है PU material से जिसे clean करना भी आसान है और ये non-sticky है इसके dyes भी आप बिना roller remove किये change कर सकते हो और आपको कोई external parts लेने की जरूरत नहीं है सब इसमें in-build ही आते हैं जो आपकी बचत भी करेगा जानते हैं इस machine से दिन के 25,000 से 28,000 कैसे कमा सकते हो ये एक kilo में 15 रोटी बनाती है और एक घंटे में 240 रोटी और आठ घंटे में आप बना सकते हो 1920 रोटी अगर market value एक रोटी की 15 रुपए रखें तो एक घंटे का आपका profit होगा 3600 और दिन का 28,800 profit कर सकते हो और आपकी दिन का खर्चा 7,040 रुपए कट भी करें तो भी आप 25,000 से 28,000 कमा सकते हो और wholesale पे भी बेचा तो भी आपका 12,000 से ज्यादा profit दिन का होगा अगर आप ये सोच रहे हो कि product तो ready है लेकिन इसको बेचना कहा है हम आपको बताते हैं कि आप इसको कैसे बीच सकते हैं आप इसको restaurants में sell कर सकते हो क्योंकि आज के time रोटी बनाने के labor मिलना मुश्किल है और रोटी making process भी time consuming है योहार के time और work overload के time hotel और restaurant का staff उड़ंचू हो जाता है तो उस वक्त आपका business profitable बन सकता है आप mess और hostels में भी sell कर सकते हो उन्हें रोज के 10,000 से 20,000 रोटी की जरूरत पड़ती है और industrial areas, canteens जहां दिन में 2000 से 5000 बस एक industry के ही लोग होते हैं वहां बेच सकते हैं तो उसके हिसाब से आप आपका profit कितना होगा ये भी calculate कर सकते हो और food stalls जहां पे आप rolls, samosa और momos के लिए मैदा आटा रोटी भी sell कर सकते हो और महराश्टरा में non-veget धाबे पे जवार बाजरा रोटी सबसे ज्यादा चलता है तो आप वहां भी बेच सकते हो और इन्हें preservative की सहायता और deep freeze करके online stores पर भी sell और export कर सकते हो और frozen market का evaluation है एक 150 billion और अगले 4 साल होगा 380 billion तो आप अभी से इस market में आओगे तो आप profitable रहोगे और जो events managers हैं जो शादी या receptions के orders लेते हैं उनको भी आप ये बेच सकते हो एक दिन पहले order लेगा और इतना ही नहीं आप इसको cloud kitchen पे sell कर सकते हो क्योहार में मंदिर, लंगर, मस्जिद ऐसी जगह भी बेच सकते हो इस machine की लागत और ये सब products कैसे बनाएं और इनको sell कैसे करें इसकी free training के लिए हमें call करें और इस machine की अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें रपया आपसे अनुरोध है वीडियो पूरी देख कर ही call करें